तो भाई समाचार के अनुसार जो है छात्रावास अधीक्षक एवं अधीक्षिका की जॉब निकली है cg vyapam के द्वारा। इससे पहले जो निकली थी वो सीजीपीएससी के द्वारा थी, तो ये दूसरी जॉब है। और चलिए प्रेस विज्ञप्ति हम देखते हैं, उसके बाद बाकी डिटेल्स देखेंगे। संचालनालय रोजगार एवं प्रशिक्षण नवा रायपुर के अंतर्गत, ठीक है ना, छात्रावास अधीक्षक एवं छात्रावास अधीक्षिका भर्ती परीक्षा 2023 छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर द्वारा संचालक संचालनालय रोजगार एवं प्रशिक्षण प्रशिक्षण पक्ष इंद्रावती भवन नवा रायपुर का पत्र क्रमांक इतना 2023 दिनांक 16 मई द्वारा प्राप्त प्रस्ताव के आधार पर छात्रावास अधीक्षक एवं छात्रावास अधीक्षिका के पदों पर भर्ती परीक्षा 2023 हेतु परीक्षा कार्यक्रम का निर्धारण किया गया है। अभ्यर्थी व्यापम के पोर्टल में प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन करने के पश्चात उसी प्रोफाइल पर लॉगिन कर निम्नानुसार ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। क्या आवेदन है देखिए, प्रारंभिक अर्थात ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि आठ अठारह मई 2023, जबकि ये आज ही एड हुआ है। खैर अंतिम तिथि है 11 जून और 12 से 14 जून तक त्रुटि सुधार कर सकते हैं। परीक्षा केंद्र है 5 संभागीय मुख्यालय। और कुछ डिटेल्स देखते हैं इसके बारे में। उपरोक्त भर्ती परीक्षाओं हेतु माननीय मुख्यमंत्री जी की बजट सत्र क्या बोल रहे हैं के दौरान की गई घोषणा अनुरूप लिखित एवं परीक्षा के लिए परीक्षा शुल्क संबंधी राज्य शासन से प्राप्त पत्र छत्तीसगढ़ राज्य के स्थानीय निवासी प्रतिभागियों से किसी प्रकार की परीक्षा शुल्क नहीं लिया जाएगा। इस संबंध में विस्तृत जानकारी व्यापम की वेबसाइट पर उपलब्ध है। कृपया उक्त विज्ञप्ति उक्त विज्ञप्ति परीक्षार्थियों के अपने लोकप्रिय दैनिक समाचार पत्र में प्रकाशित करें। तो दोस्तों व्यापम से होना है छात्रावास अधीक्षक एवं छात्रावास अधीक्षिका की भर्ती। अब चलिए हम चलते हैं व्यापम के वेबसाइट पर, वहाँ क्या डिस्प्ले हो रहा है। तो यहाँ हम आ गए व्यापम की वेबसाइट और प्रेस रिलीज में यहाँ पर देखिए ये आ गया, ये प्रेस रिलीज में यही डॉक्यूमेंट दिखा रहा है। उसके बाद हम चलते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन में। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन में यहाँ पर ये चीज़ें ये दिखा रहा है, यहाँ से आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अपना जो भी आपका आईडी पासवर्ड होगा उससे आपको क्या कर लेना है, लॉगिन कर लेना है। तो हमने लॉग कर लिया, लॉगिन मान के चलिए। और यहाँ पर देखिए हम आ गए हैं पेज में और यहाँ से आपको देखिए I T I H तेईस यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। एडवर्टाइजमेंट को क्लिक करके देखते हैं तो यहाँ पर कुछ अभी इसके बारे में और जानकारी नहीं मिल रही, जैसी जानकारी मिलेगी मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पर जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो आपके पास इस प्रकार से आ जाएगा। देख सकते हैं ये सब डिटेल्स जो है वो पहले से हम पढ़ चुके हैं। एग्जाम अप्लाइड फॉर तो पुरुष अधीक्षक और महिला अधीक्षक, यदि आप पुरुष हैं तो पुरुष में डालेंगे और महिला है तो महिला में। इस प्रकार से क्या आप मान्यता प्राप्त बोर्ड से हाई स्कूल या पुरानी ग्यारहवीं या समतुल्य परीक्षा उत्तीर्ण है? तो दसवीं परीक्षा इसके लिए शैक्षिक योग्यता और उसके साथ में यहाँ पर देख सकते हैं क्या व्यायाम प्रशिक्षण अर्थात पीटी में डिप्लोमा या अन्य प्राप्त विश्वविद्यालय से व्यायाम प्रशिक्षण में स्नातक उत्तीर्ण है। पीटी में आपको डिप्लोमा चाहिए या पीटी में आपको डिग्री चाहिए। तो यदि हम नो करते हैं तो यहाँ पर मैसेज डिस्प्ले हो रहा है, pre requisite condition are not fulfilled, please read advertisement and try again. तो इसके लिए मिनिमम योग्यता है, आप समझ सकते हैं आपको व्यायाम प्रशिक्षण में फिजिकल ट्रेनिंग में डिप्लोमा होना चाहिए या मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से व्यायाम प्रशिक्षण में क्या होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए। ये दोनों योग्यता है दोस्तों। इसके साथ उम्र जो है, उम्र लगभग वही 18 से जो है 35 होना चाहिए। बाकी डिटेल्स के बारे में और जानने के लिए चैनल में बने रहिए। जैसे ही बाकी डिटेल्स आती है मैं आपको जो है गाइड करूंगा। अगर आपके पास डिप्लोमा है तो यहाँ से आप यस कीजिए और उसके बाद जो है आपको सबमिट करना है। यस कीजिए यहाँ पर और उसके बाद आपको सबमिट करना है। और यहाँ पर ये प्रॉब्लम तो चल ही रही है और यहाँ पर से आप अपना पूरा यहाँ पर प्रोफाइल वगैरह देख पाएंगे। ये जो भी है ये आपका प्रोफाइल है जिसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप देखिए एग्ज़ाम सिटी, तो एग्ज़ाम सिटी आप जो है बिलासपुर, आप बस बालोद, बस्तर, बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर, सरगुजा ये हैं, देख सकते हैं। और फिजिकली हैंडीकैप्ड नहीं है तो फिर क्लास श्रेणी तो यहाँ पर नो लिख दीजिएगा। अगर आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो यहाँ पर यस लिखिएगा, जो कि फिर से बफरिंग ले रहा है। तो उसके बाद फिर आप इसको सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप छात्रा छात्रावास अधीक्षक एवं अधीक्षिका में अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। और इसके बारे में जानकारी जैसे ही आती नीचे मैं अपलोड करूँगा। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.